2020 के मैसिव farmers protest के बाद अब फिर से हजारों की संख्या में किसान हमारे सड़कों पे आ चुके हैं और इस बार उनकी नई demands है, नए रिफॉर्म्स की ये डिमांड कर रहे हैं। पर आखिर इनकी demands में ऐसा क्या है जिसकी वजह से इन्हें रोक दिया जा रहा है इसी हरियाणा के बॉर्डर के आसपास और इन्हें दिल्ली तक आने नहीं दिया जा रहा है। इन हजारों की संख्या में जो farmers वहां खड़े हैं वो अपने साथ महीनों का राशन तो लेकर आए हैं, पर इन पर अटैक किया जा रहा है टीयर गैस के साथ, वाटर कैनन्स के साथ, और इन्हें अंदर दिल्ली तक आने दिया ही नहीं जा रहा है। आखिर क्या है इनकी demands, उन्हें हम आज समझने की कोशिश करेंगे। Here in Learn with Finology with me Himanshi. एक एक चीज को समझेंगे ताकि हम लेमैन की नजरों से इसे समझें और इस पूरे इशू को समझ पाए अच्छी तरीके से। The farmers protest 2.0। तो ये जो मैंने आपको लोकेशन दिखाई है, यहीं से शुरुआत हुई है इन सभी प्रोटेस्ट की और इन्हें बॉर्डर पर ही रोक दिया गया है। पर इस बार जो हम बात कर रहे हैं वो दूसरा इनका प्रोटेस्ट है। 2020-21 में ऑलरेडी एक farm bill, farm, farmers protest जो है हो चुका है, जिसके तहत तीन farm law bills को repeal किया गया था। इस बार का जो प्रोटेस्ट है वो थोड़ा सा अलग है। मायने इसके अलग इसलिए हैं क्योंकि कहा जा रहा है कि ये थोड़ा ल्यूकवार्म है, थोड़ा ठंडा है पहले के मुकाबले में, क्योंकि उस वक्त के जो लीडर्स थे जैसे कि दर्शन पाल, जोगिंदर सिंह, राकेश टिकैत, ये सभी इस बार पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं। सिर्फ यही नहीं, जो खाप पंचायत हैं वो भी इस जाट कम्युनिटी जो हुआ करती थी वो भी काफी बड़े लेवल पर यहाँ पे अपना सपोर्ट देते थे। लेकिन इस बार उनका कहना है कि ये वायबल नहीं है क्योंकि पिछली बार काफी ज्यादा इकोनॉमी को इम्पैक्ट हुआ था, तो इस बार इनका कहना है कि हमारे लिए ये प्रोटेस्ट करना सही नहीं है, जिसकी वजह से जिस बड़े लेवल पर ये उस वक्त हुआ था वो इस बार नहीं हो रहा है और इसलिए कहा जा रहा है कि शायद ये थोड़ा सा इस बार उतना शायद इम्पैक्ट ना क्रिएट कर सके। इसके अलावा अगर और डिफरेंसेस की मैं बात करूं तो इस बार जो कॉज ऑफ प्रोटेस्ट है वो थोड़ा अलग है जिसकी बात हम करेंगे। बट इसके अलावा बात यह है कि गवर्नमेंट का रिस्पॉन्स जो कि पहले काफी ज्यादा एक्सेप्टिंग था डिमांड के लिए, वो इस बार नहीं है। इस बार नेगोशिएशंस हो रहे हैं। और सिक्योरिटी मेजर्स की बात करें तो पिछली बार दिल्ली तक आने दिया गया था, इस बार नहीं दिया जा रहा है। पिछली बार काफी ज्यादा बड़ी मात्रा में इन्हें जो है पार्टिसिपेशन मिला था, इस बार उतना ज्यादा बड़ी मात्रा में नहीं है। ये एक हल्का फुल्का डिफरेंस है जो हम 2020 और 2024 के प्रोटेस्ट में देख रहे हैं। बात करें इनके demands की तो वो सबसे ज्यादा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि हम इनकी demands को समझ सके कि आखिर क्या इनकी demands है जिसकी वजह से इतना बड़ा जो है बवाल हो रहा है। सबसे पहली बात तो ये कि legal guarantee for MSP for all crops, ये डिमांड किया जा रहा है। पहला शब्द है लीगल गारंटी। हम ऐसा समझ सकते हैं इसे कि इसे लीगल राइट बनाने का मतलब है कि अगर उन्हें मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं मिलता है, किसानों को नहीं मिलता है, तो वो सीधा सुप्रीम कोर्ट के पास जा सकते हैं अपने हक की लड़ाई के लिए, जो कि अभी वो नहीं कर सकते।
अगर मिनिमम सपोर्ट प्राइस की मैं बात करूं तो ये वो मिनिमम अमाउंट होता है जो गवर्नमेंट दे सकती है किसी भी किसान को अगर उनकी फसल को कोई नहीं खरीदता है, ठीक है। ये जो मिनिमम अमाउंट होती है इसे कैसे डिसाइड किया जाता है उस पर भी बात की जा रही है। किसानों का कहना है कि एमएसपी अभी भी होती है, पर ये जो एमएसपी है इसकी कैलकुलेशन का तरीका अलग होना चाहिए। ये जो तरीका है वो स्वामीनाथन जी के द्वारा जो दिया गया था उस फॉर्मूले से होना चाहिए, जिसे सी टू प्लस फिफ्टी परसेंट का फॉर्मूला कहा जाता है। यानी कि जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन होता है, weighted average cost of production जो होता है, इससे फिफ्टी परसेंट ज्यादा एमएसपी होना चाहिए। वो भी सिर्फ वीट और राइस का ही नहीं, ढेर सारे और क्रॉप्स का होना चाहिए। ये एक बड़ी डिमांड है इस बार किसानों के मोर्चे की। तो ये हमें पहले पॉइंट बताता है कि legal guarantee for MSP for all crops, ये कहना है। दूसरा कहा जा रहा है फार्म लोन वेवर्स के बारे में कि आए दिन हम जब का-, काफी सारी कहानियां सुनते हैं, काफी सारी न्यूज सुनते हैं जहां किसानों को तकलीफ हो रही है, काफी सारे सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं, जिसमें लोन एक बहुत बड़ा रीजन होता है कि वो उसे चुकता नहीं कर पाते और इस वजह से वो अपनी जान गंवा बैठते हैं। तो ऐसी चीजों को वेव ऑफ किया जाए और इनका ये जस्टिफिकेशन देते हैं कि जब कॉर्पोरेट लोन इतने बड़े अमाउंट में वेव ऑफ किया जाता है, then why not waive off the farm loan, farm loans. That is the second demand. Third thing ये कहते हैं कि जो स्वामीनाथन कमेटी है उसके रिकमेंडेशंस को इंप्लीमेंट किया जाए। अगर मैं उसकी बात करूं तो स्वामीनाथन जी कौन है ये आपको पता होना चाहिए। He was the father of India's green revolution, जो सिर्फ नाम के ही नहीं थे, उन्होंने काफी ज्यादा काम किया था एग्रीकल्चर के डोमेन में, जिन्हें भारत रत्न से भी नवाजा गया था। तो इसलिए उनके जो रिकमेंडेशंस है वो इक्वली इंपॉर्टेंट होता है। इनके रिकमेंडेशंस में ये कहते हैं कि इनकी जो एमएसपी है क्रॉप्स की वो एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट ज्यादा होनी चाहिए than the cost of production. मतलब अगर पचास रुपए में उसे उगाया जा रहा है तो कम से कम किसानों को सौ रुपए मिनिमम दिया जाए। ये इनका कहना है कि थोड़ा बहुत प्रॉफिट फार्मर्स कमा सके। दूसरा जो स्वामीनाथन कमेटी कहती है वो ये है कि मैकेनिज्म होने चाहिए sale of the agricultural land. मतलब जो किसानों का जो किसानी का जो जमीन होता है, इवन जो वेस्ट लैंड होता है उसे कन्वर्ट करने की भी बात की गई थी स्वामीनाथन कमेटी में। Then they he also talked about the reduction in the crop loan rate to four percent, मतलब बहुत ही कम होना चाहिए क्रॉप के लिए या एग्रीकल्चर के लिए जो लोन दिया जाता है। इनका ये भी कहना था कि अगर फसल अच्छी नहीं होती है तो प्रिंसिपल अमाउंट भले किसान वापस कर दे, लेकिन जो इंटरेस्ट होता है उसे माफ कर दिया जाना चाहिए अगर फसल सही नहीं होती है। ऐसे भी रिकमेंडेशन थे। और इनका ये भी कहना है कि जो एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट हो। तो जो इतने अच्छे रिकमेंडेशंस दिए गए हैं स्वामीनाथन कमेटी के द्वारा, उसे इंप्लीमेंट करने का डिमांड किया गया है। चौथी चीज ये है कि पेंशन्स इन्होंने डिमांड की है कि अगर हर सरकारी दफ्तर में काम करने वाले you know employ को पेंशन दी जा सकती है then why not farmers जो पूरी जीवन अपने इस चीज़ में लगाते हैं। तो इनका डिमांड है कि करीब जो 60 साल से ऊपर के होते हैं उन्हें दस हज़ार तक का पेंशन मिलना चाहिए। बिसाइड्स that जो 2020 में काफ़ी सारे किसानों के नाम पर केस लगाए गए थे उन्हें विड्रॉ करने की बात की गई है। लैंड एक्विजिशन एक्ट जो है 2013 का, उसे भी you know implement करने की बात की है, क्योंकि यहाँ पर किसानों से सहमति ली जाती है लैंड को खरीदने से पहले या जमीन को खरीदने से पहले। तो ये जो एक्विजिशन है, अक्वायर करने की बात है, उसमें कंसेंट लिया जाए farmers का, वो ये बारे में कहता है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है withdrawal from the World Trade Organization. जो हमारी डब्ल्यूटीओ है वो बेसिकली अच्छा फ्री फीजिबल ट्रेड को प्रमोट करते हैं और इसमें जो सब्सिडीज दी जाती है, अगर मैं आपको लेमैन टर्म्स में समझाऊं, जो सब्सिडीज दी जाती है हमारे farmers को, उसमें उसे कम करने की बात की जाती है। जब बाकी सभी डेवलप कंट्रीज सब्सिडीज दे रहे हैं तो हमारी कंट्री के farmers को भी ये मिलना चाहिए और वो हमारी कंट्री नहीं दे पा रही क्योंकि हम सिग्नेटरीज हैं कुछ कुछ ट्रीटीज और एग्रीमेंट्स के जो कि डब्ल्यूटीओ में आता है। तो इनका कहना है कि आप विड्रॉ कर लीजिए डब्ल्यूटीओ से। ये कुछ बड़े demands है जो इनके द्वारा दिए गए हैं। इसके अलावा भी कुछ demands है, जैसे कि जो लोग फेक सीड्स या फर्टिलाइजर लागू करते हैं या मार्केट में देते हैं उनके खिलाफ स्ट्रिंजेंट एक्शन लिया जाए। प्लस जो गवर्नमेंट ने दावा किया था 2016 में कि 2020 तक farmers की जो इनकम है वो डबल हो जाएगी, उसे क्योंकि इंप्लीमेंट नहीं किया गया है तो उस पर भी काम किया जाए। ऐसी सारी demands के साथ ये सभी हजारों की संख्या में प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जिसे farmer protest 2.0 कहा जा रहा है। इस पूरी प्रक्रिया पे गवर्नमेंट का क्या रिस्पॉन्स है, इसकी अगर हम बात करें तो इनका कहना है कि जो एमएसपी दी जाती है राइस और वीट के लिए, उसी एमएसपी को जब state agencies you know procure करते हैं तो उस पर उससे करीब two twenty four point seven billion तक का खर्चा होता है एनुअली। तो अगर हम इसमें सारे क्रॉप्स को इंक्लूड कर देंगे तो ये अमाउंट काफी ज्यादा शूट अप हो जाएगा, जो कि बेसिकली अनफीजिबल है for the government as well. तो ये जो है इनका एक पॉइंट है गवर्नमेंट का, और इन सारी चीज़ों पर मीडिएशन भी हो रहा है हमारे तीन यूनियन मिनिस्टर्स और हमारे चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब के द्वारा। और मीडिएशन हो भी क्यों ना, जब हमारा 45% एम्प्लॉयबल सेक्शन यहीं से आता है, प्राइमरी सेक्टर एग्रीकल्चर सेक्टर से। तो इतना बड़ा चंक अगर यहाँ पर है तो इसे उस लेवल की तवज्जो और उस लेवल का इंपॉर्टेंस भी देना चाहिए, क्योंकि अगर उन्हें इतना ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, इतनी सारी चीज़ों से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, demands है, तो उस पर कहीं ना कहीं सोल्यूशन ज़रूर यहाँ पे आ सकता है। आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और मुझे ये भी बताइए कि आपको क्या लगता है इस सारे प्रोटेस्ट से आने वाले इलेक्शंस में कहीं ना कहीं इंपैक्ट हो सकता है या नहीं। Do let me know in the comment section below. ऐसे बड़े इवेंट्स जब भी होते हैं इनकी एग्जाम्स में आने की संभावना काफी ज्यादा होती है। इसी संभावना को समझते हुए हमने दो करंट अफेयर्स के कोर्सेज बनाए हैं, एक स्पेसिफिकली लॉ एंट्रेंस के लिए और एक स्पेसिफिकली सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए। तो ये जितने भी हम इवेंट्स देख रहे हैं इन्हें हम वहाँ वीडियो फॉर्मेट में कवर करते हैं अच्छी एनालिसिस के साथ प्लस असेसमेंट के साथ। तो अगर आपको लगता है कि आपकी करंट अफेयर्स की तैयारी अच्छे से नहीं हो रही है, हमारे इन दो कोर्सेज को जरूर जरूर चेकआउट कीजिए। So that is it for today. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा, do hit the like button and do not forget to subscribe to our channel. Till then keep learning and I shall see you in the next one.